Hello Friends, आज मैं आपको के साथ स्वेर करने जा रहा हूं कि केंदरी विद्याले में कितनी फीस लगती है केंदरी विद्याले पीस ट्रक्चर दोस्तों आप सबने केंदरी विद्याले के बारे में सुना होगा उसके बारे में जानते होगे थोड़ा बहुत अपने बच्चों को admission कराना चाहते होंगे या कभी सोचा होगा कि आपके आपको relative कुसमे admission ले या साथ पढ़ते भी होंगे तो आईए मैं आपको बताने जा रहा हूँ आज कि केंदरी विद्याले में fee structure क्या है केंदरी विद्याले में कितनी fees लगती है यह मैं आपको detail में बताऊंगा तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं यह समझते है कि केंदरी विद्याले में monthly fees कितनी है तो देखिए दोस्तो पहला topic जो पहला point आता है वो है admission fees किसी भी school में जब आप admission लेते हैं तो केंदरी विद्याले में और किसी का उसका नाम कट जाता है तो उसी साल अगर आप admission लेते हैं ready तो उसके re-admission fees 100 रुपीज है तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि market price यानि कि जो private school है उनकी fees और केंदरी विद्याले कि school की fees में कितना ज़्यादा difference है दोस्तों जैसे आप बढ़ेंगा आपको यह difference और clear होता जाएगा तो दोस्तों इसलिए जरूरी है कि अगर आपके कोई भी जानने वाला जो केंदरी विद्याले में पढ़ना चाहता है या उसके बारे समझना चाहता तो उसे यह वीडियो जरूर शेयर करिए और अगर आपके चैनल पर न्यू है तो हमें सब्सक्राइब करिए और अगर आपको यह वीडियो पसंद आती तो इसे लाइक करिए दोस्तों अगला जो हमाला टॉपिक है वो है tuition fees तो tuition fees क्या है tuition fees को समझने के लिए हमें यह समझना हुआ कि अलग-अलग classes में अलग-अलग तरह से लगाय जाते हैं तो यह रखिए class 9th 10th में है tuition fees only 200 रूपिस यह monthly fees है तो friends यह monthly fees है ठीक है तो only 200 रूपिस tuition fees 9th and 10th के लिए 11th and 12th के लिए यह 300 रूपिस 11th and 12th के लिए यह 300 रूपीज 11th and 12th Humanities, Commerce and Humanities Boys के लिए 300 रूपीज 11th and Science के लिए Boys के लिए 400 रूपीज Computer Fees कितनी है Computer Fees है Computer Fees आप देख सकते हैं 3 onwards Wherever Computer Education Class 3rd से Computer Education सुरू हो जाती है केंदर भी द्याले में तो per month 100 रूपीज लगती है Only 100 रूपीज Computer Fees for Electives अगर आपने Computer का subject चूज़ किया है Plus 2 stages पे तो यह आपके लिए 150 रूपीज पर month लग रही है विद्याले निधी कितनी है VVN VVN है आपकी Class 1 से लेके 12 तक लगती है और यह per month आपको 500 रूपीज देना पड़ता है पर month आपको 500 रूपीज है VVN जिसको बोलते है तो आज़े दोस्तों यह हमारा इसके monthly fees structure clear होगा लेकिन केंद्री विद्याले में fees deposit monthly नहीं होता है वो तीन month का होता है तीन month थ्री months का होता है तो एक साथ fees जमा होती है और इस साल में आपको calculate करके दिखा दिया है तो हर class wise हम आपको दिखा रहे है आप इसको देख के बड़ी आस्थानी समझ सकते है कि आपको तीन महीने में किती फीज हमा करनी है जो भी amount हम आपको तीन महीने का बता रहे है आप उसको चार से multiply कर दीज़ेगा तो आपको साल मर की फीज निकल आएगी class 1 and 2 की फीज कितनी वीवियन केवल पढ़ा है 1500 रुपए वोगी 500 रुपए वीवा ने इसको 3 से multiply किया तो 1500 रुपए तो यानि कि साल यानि कि एक टब एक वाटर की फीज हो गई 1500 रुपए यह देगे प्राइवेट स्कूलों पर जहां पर हजारों वसूला जारा है यहां केवल 1500 रुपए तीन यानि कि इसको 4 से multiply कर दीजे यानि कि सिर्फ 6,000 रुपीज साल मर का फीज है यह गजब का यह है और दोस्तों बहुत ही quality education यह प्रवाइट कराई जाती है जो आप अपने बच्चों को इसमें डालिये जरू डालिये और अगर नहीं डालना चाहिए एक बर कोशिश जरूर करिए को कि इससे आपकी monthly saving आपकी बचत आपकी आपकी जो आर्थिक समस्याओं को बहुत बड़ा समधान होगा एक बर कोशिश जरूर करिए का अपने बच्चों को केंदरी विद्धालाइज में पढ़ाने के लिए अगली है क्लास 3 से क्लास 5 तक क्लास 5 1500 प्लस 3 अंडे की तीन महीने का लगता है 1800 ओली 1800 रुपीज फॉर थ्री मथ पोड से मल्टिप्लाइज करिए और साल बर की फीज दिगाल लीजिए अगला क्लास 6 तक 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 क्लास 6 त जहकर रहें 300, 300, 300, यह कबड़र फीस है, क्लास 11 ए 12 के 900, प्लस 1500, प्लस 450, 2850, 2850 रुपीस के बढ़ा रहा है, उस तो यह प्राइवेट स्कूल के दाम, उसमें जमीन आसमान का अंतर है, जहां आपको प्राइवेट स्कूल फिल्कुल लूट कर एक्दम सफाय करते हैंगे, वहीं आपको क्वालिटी एंजुकेशन प्रवाइट कर रहा है, केंदरी भी दाले, बहुत इक कम प्राइसेस में, मैं परचार नहीं कर रहा हूँ, मैं बस पता, क्लास 11 ए 12, वहीं बिल्कुल रियल डेटा है, और आज का डेटा है, करेंट डेटा है, इसलिए एक बाइब जरूर ट्राइब करें अपने बच्चों को के इंदुर भी दाले में पढ़ाने के लिए, अगर आपको को रिलेटीव है, कोई भी जानने वाल है, तो उनको सज़ेस्ट करिए, क्लास 11 ए 12, कम्पुटर साइन्स की जो ब्रांच उसकी है, 1500 प्लस 458 नाइट, 1900 ए 50, पिल्कुल आपकी 5 मलग आप ऐसा रेट नहीं बाइगा, वह क्वाल्टी एजुकेशन है बहुत, आप जरूर अपने बच्चों के बढ़ ट्राइ करिए, अगर कोई जानने वाले हैं, कोई भी आपके, कोई आपको रिलेटिव में हैं, कोई भी जानने वाल जो अपने बच्चा इस एज में, जो के एजुकेशन प्वाइट कर रहा है, की admission guidelines के इंदरे भी दाले में admission कैसे पाएं उसकी जो guidelines है बहुत तो confused रहते हैं तो अगर आपको चाहिए ये वीडियो की admission guidelines प्रीज कमेंट करकर हमें बताइए कि हाँ आपे चाहिए अगर अच्छा demand होगे अच्छे अगर आप लोग जरूर support करेंगे तो मैं ये भी जरूर बनाओंगा thank you friends हमाई चाहरों को subscribe करना मत मुलिए